Hello friend, welcome back my channel friend. Friend मैं गौरव आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल the Gyaani stock market में। और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं कल के लेवल के लिए Nifty और BankNifty कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे इंटरडे के लिए वो देख लेंगे। और अगर आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहे, हम जो भी अपडेट डालते हैं स्टॉक और लेवल से रिलेटेड। सो फ्रेंड, आज मार्केट के अंदर बहुत बड़ा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला और ये प्रॉफिट बुकिंग का कारण है कोविड केसेस का बढ़ना। भारत के अंदर तेज़ी से कोविड केसेस बहुत तेज़ी से बढ़े हैं, जिसमें केरला में अब तक छः डेथ हो चुकी हैं। तो कहीं ना कहीं जो प्रॉफिट बुकिंग का कारण है वो कोविड है। और मैंने आपको कल बताया भी था, मैंने एक लेवल आपको दिया था, अगर आपने कल वाला मेरा वीडियो देखा होगा तो मैंने बोला था इक्कीस तीन सौ का लेवल मैंने वहाँ बताया था आपको। अगर Nifty 50 इक्कीस तीन सौ के नीचे निकल गया ना तो डेफिनेटली आपको बड़ी गिरावट की तरफ जाता हुआ दिखेगा मार्केट। तो एग्जैक्टली वही हुआ, Nifty 50 जैसे ही इक्कीस हज़ार तीन सौ के नीचे निकला और आपने देखा कितना बड़ा फॉल करके दिया है। तो जो लेवल दी जाती है, जो technical चीज़ें एनालिसिस करके आपको लेवल दिए जा रहे हैं, उस पर आप फोकस रखोगे तो डेफिनेटली आप अच्छा पैसा कमाओगे, नहीं तो प्रॉब्लम में फंसे रहोगे। क्योंकि कल मैंने बोला था अगर गैप अप आता है तो Nifty 50 पहले कहाँ तक जा सकता है, इक्कीस छः सौ तक जा सकता है। तो आपने देखा होगा आज Nifty 50 ने जो हाई लगाया तकरीबन उसी रेंज पे लगाया, उसके बाद वहाँ से फॉल करना चालू किया और कितना बड़ा फॉल करके दिया है। तो आपने देखा होगा ये सब चीज़ें। तो ये सब चीज़ें देखो, कारण तो यही है कोविड के केसेस बढ़े हैं और कहीं ना कहीं ये फेयर है, क्योंकि लास्ट टाइम जब 2020 में केसेस बहुत तेज़ी से बढ़े थे तो कितना बुरी तरीके से मार्केट गिरा था। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए सबसे पहले स्टॉक मार्केट पे ही मार पड़ती है, तो आपने आज वो मार देखी है। तो आपको थोड़ा केयरफुल हो जाना है आने वाले दिनों के लिए। ये मार्केट अब कहाँ तक गिर सकता है, क्योंकि केसेस अब धीरे धीरे बढ़ेंगे ही और आपको न्यूज़ देखने को मिलेंगी, हर राज्य में धीरे धीरे केसेस बढ़ना चालू हो जाएंगे। तो डेफिनेटली अब आने वाले समय में आपको और भी चीज़ें देखने को मिलेंगी, तो इसलिए अब आपको केयरफुल रहना है और किस तरीके के ट्रेड लेने हैं वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जो लेवल दी जाएंगे उनको केयरफुल सुन लेना ताकि उनके अकॉर्डिंगली आप प्ले कर सको। तो इमीडिएट अगर मैं लॉन्ग टर्म चार्ट पे बात करूँ, देखो एक दिन का चार्ट लगा रखा है, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट जो आपके लिए लेवल रहेगा, देखो ये लेवल रहेगा, ये कौन सा लेवल है, बीस हज़ार सात सौ सत्तर का ले लो, क्योंकि यहीं पे हमारी ट्वेंटी मूविंग एवरेज है। तो इमीडिएट अगर मैं बात करूं इस मंथ की, यानी कि ये खत्म होने वाला मंथ है, बीस दिन तो बच, बीस दिन हो गए, बीस तारीख हो गई है और दस दिन बचे हैं, यानी कि इस मंथ में आपको जो है Nifty 50 कहाँ तक आता हुआ दिख सकता है, बीस हज़ार सात सौ सत्तर, जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ठीक है। इमीडिएट आपको इसी लेवल के आसपास आता हुआ दिखेगा आने वाले दिनों में, तो आपको केयरफुल रहना है। अब ऊपर के चांसेस थोड़े कम लग रहे हैं क्योंकि जिस हिसाब से आज ये गिरावट आई है, अगर कल गैप डाउन आ गया तो डेफिनेटली फिर ये आपको कहाँ तक आता हुआ दिखेगा, बीस हज़ार सात सौ सत्तर की तरफ, यानी कि और भी स्टॉक्स के अंदर प्रॉफिट बुकिंग होती हुई दिखेगी और फिर ये फर्दर फॉल करेगा। तो आपको केयरफुल रहना है। जिस हिसाब से केसेस बढ़ते जाएंगे और ये कैसी न्यूज़ आती है बाहर निकल के, तो उसके अकॉर्डिंगली अब मार्केट में थोड़ा फेयर होने वाला है, तो उसको आपको ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट लेवल आपको ध्यान रखना है बीस हज़ार सात सौ सत्तर का, यहाँ पे हमारी ट्वेंटी मूविंग एवरेज है, तो इसी रेंज में आता हुआ आपको सपोर्ट लेगा अब Nifty 50, तो अब आपको ये ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ पाँच मिनट के चार्ट पे, कल है इसकी वीकली एक्सपायरी, तो आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है, अकॉर्डिंग टू प्ले करना है। और मैंने देखो कल क्या डिस्कशन किया था इसमें, मैंने आपको एक लेवल बोला था, अगर Nifty 50 क्रॉस करता है कौन सा, इक्कीस हज़ार एक, इक्कीस हज़ार पाँच सौ तीस का लेवल, मैंने आपको बोला था कि अगर Nifty पार करता है इक्कीस हज़ार पाँच सौ तीस का लेवल, तो आपको एक शॉर्ट कवरिंग होती हुई दिखेगी साठ सत्तर पॉइंट की, जो उसको कहाँ लेके जा सकती है, इक्कीस हज़ार छः सौ की तरफ। एग्जैक्टली वही हुआ, गैप अप आया, मैंने आपको बोला भी था कि गैप अप आने की संभावना हो सकती है। एग्जैक्टली गैप अप आया और गैप अप आने के बाद आपने ये रेंज देखो इक्कीस तीन सौ, इक्कीस पाँच सौ तीस के आसपास काफ़ी सपोर्ट लेने के बाद देखो ये ऊपर गया, छः सौ की रेंज तक गया, वापस सपोर्ट लेने की कोशिश की इसी रेंज पे, रुका रहा रुका रहा, जब इसने फॉल नीचे करा है आप देख सकते हो कितना बड़ा फॉल करके दिया है। और मैंने फिर एक नीचे लेवल बोला भी था आपको, अगर Nifty 50 फॉल करता है इक्कीस तीन सौ के नीचे तो आपको समझ लो और भी बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी। एग्जैक्टली वही हुआ, जैसे ही इसने ये रेंज निकाली है इक्कीस तीन सौ बीस वाली, एग्जैक्टली मैंने इक्कीस तीन सौ बीस ही बोला था, अगर आप देखोगे तो इस रेंज के नीचे से जो निकला ही है कितना बड़ा फॉल करके दिया अगला वाला। तो केसेस बढ़ रहे हैं, कोविड के कारण है, दिख रहा है, पर जो टेक्निकल चीज़ें एनालिस की गई थी उसका भी आपको कहीं ना कहीं रोल दिखेगा, जो मैंने आपको बताया था वो भी होता हुआ दिखा है। तो इसलिए बोलता हूँ जो लेवल दिए जा रहे हैं उसको नोट कर लो, लिख लो, और आप लाइव मार्केट के अंदर उनको चेक किया करो, ताकि आप किसी भी तरीके की कोई भी चीज़ हो रही है तो आपको आप फॉलो कर सकें, आप उसको आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। तो आपको देखो क्या ध्यान रखना है, अगर हम बात करें कल के लेवल के लिए, कल है इसकी वीकली एक्सपायरी, तो आपको अकॉर्डिंगली अकॉर्डिंग टू प्ले करना है इसको। अगर Nifty 50 को ऊपर जाना है, अपसाइड की अगर बात करूं, ठीक है, यानी कि अगर ऊपर जाना ही होगा तो आप कहाँ के लिए प्ले करोगे। अगर ये सस्टेन करता है किसके ऊपर, इक्कीस हज़ार एक सौ बीस के ऊपर। आज हमारी एवरेज क्लोजिंग जो आई है इक्कीस एक सौ पचास की आई है, ठीक है, मतलब फाइनल एवरेज क्लोजिंग दिखा रहा है, पर एग्जैक्टली आप देखोगे तो जो इंटरडे बंद हुआ है वो तकरीबन इक्कीस हज़ार छियासी के आसपास बंद हुआ है, ठीक है। तो अगर ये सस्टेन कर रहा है इक्कीस एक सौ बीस के ऊपर सस्टेन कर रहा है ना, इस रेंज के ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो कम क्वांटिटी के साथ, ज़्यादा क्वांटिटी मत लेना, कम क्वांटिटी के साथ प्ले कर सकते हो छोटे प्रॉफिट के लिए, ठीक है ना। कम क्वांटिटी के साथ प्ले कर सकते हो छोटे प्रॉफिट के लिए, कहाँ तक के लिए, इक्कीस हज़ार एक सौ साठ, ठीक है। पहला टारगेट आपको अचीव होगा इक्कीस हज़ार एक सौ साठ, यानी कि यहाँ तक आता हुआ दिख सकता है। अगर फर्दर मूव करना है, यानी कि इसके ऊपर टिकना चालू करेगा तो ये फर्दर मूव करके देगा आपको कहाँ तक के लिए, इक्कीस हज़ार दो सौ, ठीक है, इक्कीस हज़ार दो सौ तक जाता हुआ दिखेगा। इसके बाद क्या है, अगर और फर्दर मूव करना है या जाना है, क्योंकि एक्सपायरी रहेगी, अगर ऊपर के लिए प्ले करना चाह रहा है और जाने की कोशिश कर रहा है, तो फिर अगला मूव होगा आपका इक्कीस हज़ार दो सौ चालीस का। ये ध्यान रखना है आपको, इक्कीस हज़ार दो सौ चालीस का फिर फर्दर मूव करेगा ये, तो इसको आपको ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। तो अगर टिक रहा है इक्कीस एक सौ बीस के ऊपर तो आप ऊपर के लिए प्ले कर सकते हो, छोटी क्वांटिटी रखना, बड़ी क्वांटिटी मत लेना। और पहला टारगेट जो आपको अचीव होगा वो इक्कीस एक सौ साठ मिल जाएगा, दूसरा टारगेट जो होगा इक्कीस दो सौ, फिर इक्कीस दो सौ चालीस की तरफ जाता हुआ दिखेगा। अगर किसी कारणवश कल गैप डाउन आ गया, ठीक है, जिस हिसाब से न्यूज़ चल रही है तो पॉसिबिलिटीज़ भी बन सकती है, तो कल अगर गैप डाउन आ गया तो फिर समझ लीजिए फर्दर फॉल बड़ा होगा, तो फिर आपको फोकस रखना है पुट साइड पे, काफ़ी अच्छा फॉल करके दे सकता है, ठीक है। तो आप कल वाली एक्सपायरी मत प्ले करना, आप नेक्स्ट एक्सपायरी में शिफ्ट होकर प्ले करना, ठीक है। कल वाली एक्सपायरी मत प्ले करना, आप नेक्स्ट वाली में शिफ्ट हो जाना। और क्या ध्यान रखना, देखो अगर डाउन साइड जाता है मार्केट, नीचे जाता है ना, यानी कि पुट साइड जाता है, तो क्या ध्यान रखना है, अगर एक बार ये निकल जाए, सस्टेन कर जाए इक्कीस हज़ार अस्सी के नीचे, मतलब मैं मान के चल रहा हूँ ये फ्लैट खुल रहा है और इसके नीचे सस्टेन कर रहा है कंटिन्यूसली, इसी लेवल के नीचे सस्टेन कर रहा है इक्कीस हज़ार अस्सी के नीचे, तो ये आपको फॉल करके दे सकता है। पहला टारगेट जो आपको अचीव होगा इसके अंदर इक्कीस हज़ार बीस, ठीक है। फिर दूसरा टारगेट जो आपको अचीव होगा इक्कीस हज़ार नौ सौ साठ की तरफ आता हुआ दिखेगा, और फिर तीसरा जो टारगेट होगा इक्कीस हज़ार आठ सौ अस्सी की तरफ ये मूव करता हुआ दिखेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है डाउन साइड पे, और वीकली एक्सपायरी रहेगी तो इसलिए बार बार बोल रहा हूँ कल वाली मत प्ले करना, आप शिफ्ट होकर प्ले कर लेना ताकि आप थोड़ा सा मैनेज कर सको। अगर कुछ होता भी है तो आपके पास इतना तो रहेगा कि बच के निकल सकें आप, ठीक है। तो कल के लेवल ये रहेंगे, इनको ध्यान रखना है आपको। अगर कल गैप डाउन आ जाता है तो वेट कर लेना एक बारी कि किस साइड ये जा रहा है। अगर सपोर्ट ले रहा है किसी लेवल पे तो मत प्ले करना। अगर कंटिन्यूसली फॉल कर रहा है, मान के चलो कि एक बीस हज़ार नौ सौ साठ के नीचे ही फॉल कर रहा है कंटिन्यूसली, तो फिर आप ये प्ले कर सकते हो उसके नीचे से फिर, ठीक है। नहीं तो सपोर्ट ले रहा है तो रुक जाना, एक बार देख लेना कहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, कहाँ टाइम बिता रहा है। फिर ये अगर गैप डाउन आ जाता है और बीस हज़ार नौ सौ साठ के नीचे खुल रहा है और कंटिन्यूसली नीचे ही फिर ये टाइम बिता रहा है, तो फिर आपको नीचे की तरफ प्ले करना है, फिर आपको फॉल करके दे सकता है बीस हज़ार सात सौ सत्तर की तरफ ही जा सकता है फिर ये, ठीक है। तो ये लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि आज काफ़ी बड़ी गिरावट रही है और मुझे लग रहा है पॉसिबिलिटीज़ यही है कि कल भी ये गिरावट जारी रह सकती है। आ, अगर ये कोविड की केसेस की अभी और भी न्यूज़ फैलती है पूरी तरीके से तो डेफिनेटली फिर ये और भी आपको गिरने की संभावना बनाएगा, ये आपको ध्यान रख के चलना है, ठीक है। नीचे की साइड ऊपर के लिए मैंने दे दिया है, कम क्वांटिटी के साथ ऊपर प्ले कर सकते हो, ध्यान रखना है आपको ये, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग करते हुए चलना है। अब ये थोड़ा सा दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो ओ आई डाटा देख लो क्या दिखेगा। आज की हमारी एवरेज क्लोजिंग अगर देखोगे तो इक्कीस एक सौ पचास के आसपास आई है, और अगर मैं आपको दिखाऊं इक्कीस हज़ार एक सौ पे दिखाऊं तो इक्कीस हज़ार दो सौ पे आप देख लो, हाँ दो सौ पे आप देख लो, इक्कीस हज़ार दो सौ पे देखोगे तो एक लाख पचपन हज़ार के आसपास कॉल राइट हो चुकी है, यानी कि जम के यहाँ पे कॉल राइट करके चले गए हैं लोग। इनको भरोसा तो हो चुका है कि इसके ऊपर जाना मुश्किल ही है। तो मैंने इसलिए बोला है अगर मार्केट फर्दर मूव करता है तो इक्कीस दो सौ बीस आप प्ले कर सकते हो। कहाँ तक, हार्डली है, मुश्किल है दो सौ तक जाए, इक्कीस दो सौ तक जाए, तो आप अकॉर्डिंग टू प्ले कर लेना, क्योंकि अच्छी खासी मात्रा में यहाँ पे कॉल राइट हो चुकी हैं। फिर उसके बाद आप देखोगे इक्कीस तीन सौ पे देखोगे तो एक लाख छियासी, और फिर इक्कीस चार सौ पे देखोगे तो दो लाख। तो मतलब अब पॉसिबिलिटीज़ नहीं बन रही है कि ऊपर जाने की संभावना बनेगी, क्योंकि जिस हिसाब से आज फॉल किया है तो इनको पक्का भरोसा हो चुका है अब ये ऊपर नहीं जाएगा, ये फर्दर फॉल करेगा। तो जितने भी ये प्रीमियम है ये सब कल आपको जीरो होते हुए दिखने वाले हैं, ये सब जीरो हो जाएंगे। हाँ, अगर किसी कारणवश कुछ उल्टा हो जाए तो गैप अप आ गया तो समझ लीजिए फिर इन सब के लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, यानी कि जितने भी कॉल राइट करने वाले हैं फिर ये ट्रैप हो सकते हैं, फिर इनके लिए प्रॉब्लम होगी। तो मुश्किल लग रहा है वैसे तो कुछ हो ऐसा, बाकी कल पॉसिबिलिटीज़ बन सकती है, अगर गैप डाउन आ गया कल नीचे का तो फिर फर्दर फॉल कर सकता है नीचे ये, ठीक है। अभी देखो पुट साइड अगर मैं आपको दिखाऊं तो पुट साइड जो बड़ा नंबर आपको दिखेगा ना वो इक्कीस हज़ार पे ही है, मतलब कि ये लेवल है, आप यहाँ देख लो एक लाख अड़सठ हज़ार के आसपास यहाँ पे बड़ी मात्रा में जो है आ, पुट राइट है, और यही लेवल अगर खसक गया ना तो डेफिनेटली फिर आपको सौ पॉइंट तक का एक अगला फॉल देखने को मिल सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना, ध्यान रख के चलना। जो मैंने आपको लेवल दिया है ना इक्कीस दो इक्कीस हज़ार बीस का, अगर इक्कीस हज़ार बीस के नीचे मतलब वो इक्कीस हज़ार के नीचे खसक गया ये तो समझ लीजिए फिर आपको अच्छा खासे फॉल की तरफ की तैयारी करेगा। और यहाँ पे बड़ी मात्रा में जो है पुट राइट है, तो थोड़ा सा केयरफुल रहना है जिस हिसाब से आज इसके अंदर फॉल आया है। तो बात कर लेते हैं Banknifty पे। आज Banknifty की एक्सपायरी थी, वीकली एक्सपायरी अच्छी खासी बनाई, अच्छा खासा प्रॉफिट बना होगा हर किसी का। जो मैंने लेवल दिए थे एग्जैक्टली उसी के अकॉर्डिंग आज आपको देखने को मिला है। देखो गैप अप आया और मैंने आपको क्या बोला था, मैंने इसकी एक एलओसी बोली थी। अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी पिछले दो दिन में मैं आपको चीज़ रिपीट करते हुए चल रहा था कि Banknifty के पास एक एलओसी है, वो है अड़तालीस हज़ार एक सौ पचास की। एग्जैक्टली गैप अप आया और देखो अड़तालीस हज़ार एक सौ छियासठ के आसपास यही ये, ये आया है और फिर उसका कंटिन्यूसली फॉल। तो जो लेवल ले जा रहे हैं ना उसका अगर ध्यानपूर्वक सुन लोगे डेफिनेटली कभी भी लॉस नहीं होगा आपको। तो मैंने ये बोला था कि इसकी एक इंपॉर्टेंट एलओसी है, अगर इस एलओसी के ऊपर टिक जाए यानी कि इसके ऊपर बीस तीस मिनट बिता दे तो आपको फर्दर मूव ऊपर की तरफ देखने को मिल सकते हैं, अदरवाइज फिर ये नहीं जाएगा। एग्जैक्टली वही हुआ, इसी रेंज पे इसने टाइम बिताया और नहीं गया, वापस फॉल देखो कितना बड़ा करके दिया है। तो जो लेवल दिए जा रहा है उसको सुन लोगे, उसके अकॉर्डिंग प्ले करने की कोशिश करोगे, डेफिनेटली गलत नहीं होगा आपका। मुझे लगता है कि आप प्रॉफिट लेके निकलोगे ज़रूर, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ उस चीज़ की, तो ठीक है। तो चीज़ों को नोट डाउन कर लो, लिख लो, उसके अकॉर्डिंग प्ले करने की कोशिश क्या करो, हमेशा मैं आपको बोलता हूँ। तो अगर मैं बात करूँ Banknifty में अप साइड, देखो अप साइड पे हमारे लिए जरूरी है, अगर ऊपर जाना भी हुआ इसको तो क्या ध्यान रखना है ऊपर के लिए। अगर Banknifty ऊपर निकलता है तो सैंतालीस पाँच सौ के ऊपर आपको प्ले करना है, ठीक है। यानी कि कहाँ टिके, सैंतालीस पाँच सौ के ऊपर टिके ना तभी आपको प्ले करना है। देखो एवरेज सैंतालीस हज़ार चार सौ पैंतालीस के आसपास इसकी एवरेज क्लोजिंग आई है, तो इसलिए सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर टिक रहा है, यानी कि इसके ऊपर टाइम बिताए तभी आपको ऊपर का व्यू लेके आना है, जिसमें क्या ध्यान रखना है, पहला टारगेट जो अचीव होगा सैंतालीस छः सौ, ठीक है, और फिर नेक्स्ट अगर निकला तो फिर सैंतालीस सात सौ पचास तक जा सकता है, यानी कि अगर ये निकाल दिया ना इसने फिर आपको सैंतालीस हज़ार सात सौ पचास यानी कि यहाँ तक आता हुआ दिख सकता है। और क्वांटिटी कम रखना, ज़्यादा क्वांटिटी मत लेना और कम क्वांटिटी से ही प्ले करना है आपको ये, ठीक है। ये होगी अपसाइड की बात। और Banknifty में अगर डाउन साइड की बात करें यानी कि पुट साइड की बात करें तो क्या ध्यान रखना है, फॉल हुआ है पर Nifty50 में फॉल ज़्यादा हुआ है, तो अगर कल और भी केसेस बढ़ते हैं या और भी न्यूज़ आती हैं और कोई बड़ा, बड़ा गैप डाउन आ जाता है नीचे की साइड तो डेफिनेटली बड़े फॉल की तरफ जा सकता है। तो क्या ध्यान रखना है, देखो अगर फ्लैट खुल रहा है तो सैंतालीस सात सौ चार सौ के नीचे, सैंतालीस चार सौ के नीचे आपको आने देना है इसको। अगर सैंतालीस चार सौ टिक रहा है तो आपको पुट ले सकते हो, जिसमें पहला टारगेट अचीव होगा आपको सैंतालीस हज़ार दो सौ पचास, ठीक है। फिर सेकंड टारगेट क्या होगा आपका, सैंतालीस हज़ार एक सौ की तरफ ये मूव करेगा। इसमें आप 200 भी ले लेना, सैंतालीस दो सौ पचास और सैंतालीस दो सौ पे ही सपोर्ट, इसी रेंज में सपोर्ट लेगा फिर से। और अगर बड़ा फॉल करना है तो इसको निकलना पड़ेगा सैंतालीस हज़ार के नीचे, तो ही आपको ये फॉल करके देगा, ठीक है। ये सैंतालीस हज़ार है, सत्ताईस लिख दिया मैंने, ये, ये है सैंतालीस हज़ार, सैंतालीस हज़ार एक सौ और ये है पचास, यहाँ पे यहाँ पे दो, दो सौ ले लेना, ये दो सौ ले लेना, ठीक है। तो बड़ा फॉल करना है, एक बार ही सैंतालीस हज़ार के नीचे निकल जाएगा तो डेफिनेटली बड़े फॉल की तैयारी कर सकता है, क्योंकि हमें भी ओवर डाटा में तो कुछ दिखने वाला है नहीं बड़ा कुछ, पर कंडीशन जिस हिसाब से बन रही है वो यही इंडिकेशन कर रही है कि प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बनेगी। अगर एक, एक से दो दिन और भी ये केसेस बढ़ते हैं तो डेफिनेटली फिर सभी में पैनिक आएगा, तो सबसे पहले पैसा जो है स्टॉक मार्केट से निकाला जाता है, तो ये आपको ध्यान रख के चलना है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू प्ले करने की कोशिश करना जो लेवल दी है उसके हिसाब से। और इसका ओ आई डाटा देख लो, एवरेज क्लोजिंग मैंने आपको बता दी है सैंतालीस चार सौ पैंतालीस के आसपास आई है। तो अगर मैं आपको दिखाऊँ जो बड़ा नंबर है वो कहाँ पे दिखेगा आपको, देखो सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर। देखो मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहीं पे आपको दिखने वाला है कि ओ आई यहाँ पे चेंज हुआ है ज़्यादा, तो इसके ऊपर निकलना थोड़ा मुश्किल होगा, यानी कि सैंतालीस पाँच सौ के ऊपर निकलेगा तो ही आपको फर्दर मूव ऊपर की तरफ करके दे सकता है, अदरवाइज पॉसिबिलिटीज़ नहीं मिलने वाली कि ऊपर जाने वाला है। तो इसलिए मैंने बोला है कि अगर सैंतालीस पाँच सौ के ऊपर टिकेगा तो ही आपको ये ऊपर मूव करके दे सकता है। वहीं पे आप पुट साइड देख लो, देखो सैंतालीस हज़ार पे देखोगे ना तो यहीं पे एक लाख के आसपास, मतलब इक्यानवे हज़ार के आसपास जो है पुट राइट है। तो अगर बड़ा ही फॉल करना है इसको तो एक बार इसके नीचे निकल गया तो हाँ आपके मौका मिल सकता है कि दो ढाई सौ पॉइंट का एक और ये फॉल करके दे सकता है सैंतालीस हज़ार के नीचे। तो इसके अकॉर्डिंग आपको प्ले करके चलना है फिर, ठीक है।
थोड़ा सा केयरफुल रहना है क्योंकि केसेस बढ़ने लग रहे हैं, तो इसको ध्यान में रख के ही आपको प्ले करना है। और मार्केट में एक तरीके से अब ऑल टाइम हाई भी लग चुका है, सब चीज़ों का मुझे लगता है कि अब बन चुका है, तो पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं कि हल्का किया जाए मार्केट, ठीक है। तो एक से दो दिन और वेट करना चाहिए हमें। अगर एक से दो दिन और भी बड़ी गिरावट देखने को मिलती है और मेजर लेवल टूटते नीचे के लिए, तो डेफिनेटली फिर ये फॉल करने के लिए तैयारी करेगा ही करेगा, फिर आपको और भी बड़े नीचे लेवल खुल जाएंगे। तो ये लेवल आपको ध्यान रखना है, इसके अकॉर्डिंग प्ले करना है। चीज़ों को सीखते रहें, लर्न करें प्रॉपर तरीके से, ताकि आप, अ, स्टॉक मार्केट में लंबे समय तक टिक सकें। और अगर आपको कोई क्वेश्चन है कमेंट कर दें, आपको जवाब मिल जाएगा। जितने ज़्यादा क्वेश्चन पूछोगे हम उतना ज़्यादा आपको बता पाएंगे, समझा पाएंगे, तो आपको चीज़ समझ आ पाएंगी, ठीक है। अगर आपको वीडियो ठीक लग रही है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन क्लिक कर लेना, ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहें। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching video, thank you, bye bye, thank you.